Welcome to SSS defence academy friends. SSC MTS के प्रीवियस ईयर GK जीएस के सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं 4 अक्टूबर 2017 को जो एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुए थे first shift, second shift and third shift में, और इन तीनों शिफ्ट को मिलाकर जो 75 GK जीएस के क्वेश्चंस बने थे, आज के इस वीडियो सेशंस में सभी क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देख लीजिएगा फ्रेंड्स। आने वाले SSC MTS एग्जामिनेशंस के लिए ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और साथ में SSC gd एग्जामिनेशंस के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो SSC MTS का एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुआ था 2017 में, यह एग्जामिनेशन 3 अक्टूबर 2017 से लेकर 31 अक्टूबर 2017 तक चला था। तो हम लोग सभी के जितने भी अलग अलग दिनों में एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुए थे उन सभी एग्जाम के हम लोग GK जीएस के क्वेश्चन देखने वाले हैं डेली बेस पे। इससे पहले हम 3 अक्टूबर 2017 के तीनों शिफ्ट के GK जीएस के क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दिया हूं। जो कैंडिडेट अभी तक नहीं देखे हैं उस वीडियो को, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उस प्लेलिस्ट के माध्यम से आप 3 अक्टूबर 2017 के क्वेश्चंस को वॉच कर लेंगे ईजिली। देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्रॉपर ढंग से फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट, तीनों शिफ्ट के सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं GK जीएस और करेंट्स का, तो यहाँ पे मैंने 25 नहीं इंक्लूड किया हूँ। कुछ कुछ जैसे मतलब फर्स्ट शिफ्ट में लगभग 5 से 6 क्वेश्चंस को स्किप किया हूँ। इसलिए स्किप किया हूँ कि क्योंकि वो बहुत पुराने करेंट्स अफेयर थे और कुछ ऐसे भी क्वेश्चन थे जो अब नेक्स्ट एग्जाम में आने की संभावना नहीं है, तो इसलिए उस क्वेश्चंस को स्किप कर दिया गया है। तो इसलिए नहीं सोचिएगा कि फर्स्ट शिफ्ट में 19 ही क्वेश्चंस क्यों लिखा हूँ, ऐसा नहीं है, 25 ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके एग्जामिनेशन में। फ्रेंड्स, आप जो स्क्रीन पे ये क्वेश्चन देख रहे हैं ना, ये 100% रियल और ऑथेंटिक्स है। ये ना सोचिएगा कि मैं अपने से इंक्लूड किया हूँ। यदि आप ऑफिशियल पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं 3 अक्टूबर 2017 से लेकर और 31 अक्टूबर 2017 का, तो आप मेरे टेलीग्राम पर चले जाइएगा और सिंपली PDF सेक्शन में जाकर वहाँ पर एमटीएस सर्च कीजिएगा ना, तो आपको 79.4 MB का एक PDF मिल जाएगा जो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। देखिए, यही सी नाम का ये फोल्डर है, तो ये आप लोग PDF डाउनलोड कर लीजिएंगे ना, तो उसमें आपको टोटल ऑफिशियल पेपर मिल जाएगा। वहीं से मैं ये सभी का कलेक्शंस बनाया हूँ। तो चलिए फ्रेंड, देरी न करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जीएनपी का फुल फॉर्म क्या है, तो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट आंसर्स हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय संविधान का भाग 4A कितने मौलिक कर्तव्य निर्दिष्ट करता है, तो 11 मौलिक कर्तव्य को निर्दिष्ट करता है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, किसी विधेयक को कानून बनाने के लिए उसे डैश की मंजूरी जरूरी है, तो उसे लोकसभा और राज्यसभा दोनों की मंजूरी जरूरी है।
अब देखिए फोर्थ, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा प्राचीन शहर अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था? तो लोथल प्रसिद्ध था। क्वेश्चन फाइव देखिए, किस वर्ष में महात्मा गांधी ने रॉलेट अधिनियम के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था? तो 1919 में महात्मा गांधी ने रॉलेट अधिनियम के खिलाफ सत्याग्रह का आह्वान किया था। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, वर्ष के किस तिथि को वर्ष के किस तिथि को शीत अयनांत होता है? तो 22 दिसंबर को शीत अयनांत होता है। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? तो है अफ्रीका। क्वेश्चन देखिए एट, पुष्प की छोटी पत्ती की तरह दिखने वाले दिखने वाली भाग क्या कहलाता है? तो बाह्य दल कहलाता है। क्वेश्चन नाइन देखिए, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के संतुलन का कारण डैश है, तो प्रकाश संश्लेषण है। क्वेश्चन टेंथ देखिए, उत्सर्जन का अर्थ डैश है, तो अतिरिक्त मात्रा में मौजूद पदार्थों का निष्कासन ही उत्सर्जन होता है। क्वेश्चन इलेवन देखिए, एक भाप इंजन भाप की उष्मा ऊर्जा को डैश में बदलता है, तो एक भाप इंजन जो होता है भाप की उष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, A S C double I का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा American standard code for information interchange. Next question देखिए थर्टीन, धातु कर्म एक डैश प्रक्रिया है, तो ये अयस्क से धातु के निष्कर्षण की प्रक्रिया है धातु कर्म। फोर्टीन देखिए, धातुओं का डैश पूछा गया था, धातुओं का डैश, तो ऑप्शंस में था गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है, ये बिल्कुल सही था, निम्न था ऑप्शंस में, लेकिन निम्न नहीं होगा, गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है धातुओं का। फिफ्टीन देखिए, पीने के लिए उपयुक्त जल को क्या कहते हैं? तो पेयजल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, कह रहा है किसे भारत के बिजली वितरण कंपनियों के लिए वित्तीय बारी और प्रतिद्वंदी पैकेज के रूप में माना जाता है? तो उदय को भारत के बिजली वितरण कंपनियों के लिए वित्तीय बारी और प्रतिद्वंदी पैकेज के रूप में माना जाता है, तो आंसर उदय बिल्कुल सही था। क्वेश्चन सेवेंटीन देखिए, प्रथम आधुनिक विद्युत वातानुकूलक इकाई का आविष्कारक कौन है? तो विलियम्स कैरियर, विलिस कैरियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, 2018 के FIFA world cup, FIFA football world cup का मेजबान देश कौन सा था? तो रूस था। अब आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि 2022 का जो मेजबान देश कौन सा रहेगा। क्वेश्चन 19 देखिए, अल्पना किस राज्य की पारंपरिक लोक कला है? तो पश्चिम बंगाल की लोक कला है। अब देखिए सेकेंड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने भाग है? तो सिंपली 25 भाग है।
क्वेश्चन देखिए सेकंड, जब संसद सत्र में होता है, जो स, जब संसद सत्र में होता है तो सबसे पहले कौन सा काल शुरू होता है? तो सबसे पहले प्रश्न काल आता है। क्वेश्चन थर्ड देखिए, आठ ग्रहों में पृथ्वी सूर्य से कौन सा स्थान पर स्थित है? तो तीसरे स्थान पर स्थित है। क्वेश्चन फोर देखिए, प्रकाश संश्लेषण में निर्मुक्त जो ऑक्सीजन है O2 का स्रोत डैश है, तो जल है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कह रहा है एक स्वस्थ व्यक्ति में डाइएस्टोलिक दाब एम एम ऑफ एच जी में बताना है तो कितना होता है, तो ये अस्सी होता है। क्वेश्चन देखिए सिक्स, प्रति सेकेंड होने वाले दोलनों की संख्या को क्या कहते हैं? तो आवृत्ति कहते हैं। क्वेश्चन सेवन देखिए, अवतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब वस्तु से क्या होगा? तो देखिए ऑप्शंस में छोटा या बड़ा हो सकता है, ये आंसर्स बिल्कुल सही था। क्वेश्चन देखिए एट, कंप्यूटर शब्दावली में एक बग क्या है? तो कंप्यूटर प्रोग्राम की ये त्रुटि को बतलाता है बग। बग मतलब एरर होता है, ये गलती को बताता है। नाइन्थ देखिए, लोहे को जिंक की परत के द्वारा संरक्षित करने की प्रक्रिया कहलाती है, तो ये इसे गैल्वनीकरण प्रक्रिया कहलाता है। क्वेश्चन टेन देखिए, सीमेंट, कंकड़, स्थूल बालू और जक का एक मिश्रण डैश कहलाता है, तो कंक्रीट कहलाता है। क्वेश्चन देखिए इलेवन, रक्त समूहों की खोज किसने किया था? तो कार्ल कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, मनप्रीत सिंह किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो हॉकी खेल से जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन थर्टीन देखिए, कोलम किस राज्य का पारंपरिक लोक कला है? तो केरल का है। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, ऑलिवर ट्विस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चार्ल्स डिकेंस है। अब थर्ड शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिक्की का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो federation of Indian chambers of commerce and industry हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेकंड, राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ होता है? तो सभी अस्थायी लागत का जोड़ जो होता है वही राष्ट्रीय आय का अर्थ होता है। क्वेश्चन थर्ड देखिए, भारत में राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपात की घोषणा करता है? तो अनुच्छेद तीन सौ साठ के अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपात को घोषित करते हैं। क्वेश्चन देखिए फोर्थ, जीवन के अधिकार के अलावा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में और कौन सा अधिकार दिया हुआ है? तो भोजन का अधिकार दिया हुआ है। क्वेश्चन फाइव देखिए, चौरी चौरा जो घटना हुआ था किस वर्ष में हुआ था? 1922 में हुआ था। क्वेश्चन देखिए, अमेजन नदी किस महाद्वीप से होकर गुजरती है? तो दक्षिण अमेरिका से होकर गुजरती है। क्वेश्चन सेवन देखिए, मैत्री तथा दक्षिणी गंगोत्री किस महाद्वीप में भारत का शोध केंद्र है? तो अंटार्कटिका में शोध केंद्र है। क्वेश्चन एट देखिए, कौन सा एक स्थलीय आवास का उदाहरण नहीं है। तो स्थलीय आवास का उदाहरण नहीं है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग डी बिल्कुल सही है। दलदल जो है ये क्या स्थलीय आवास का उदाहरण नहीं है, जबकि वन, घास के मैदान, मरुस्थल ये सभी स्थलीय आवास का उदाहरण है। क्वेश्चन नाइन देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रकाश ऊर्जा का एक विशेष कार्य डैश है। तो क्लोरोफिल को सक्रिय करना ये जो होता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रकाश ऊर्जा का एक विशेष कार्य होता है। क्वेश्चन टेन देखिए, मानव के हृदय में द्विलनी द्विलनी कपाट डैश स्थित है। तो द्विलनी कपाट कहाँ स्थित है? तो बाएं अलिंद और दाएं निलय के मध्य में स्थित होता है मानव के। अब क्वेश्चन देखिए इलेवेंथ, किसी आवेशित वस्तु से आवेश को पृथ्वी से भेजने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो भू संपर्क, जो भू संपर्कण की विधि प्रक्रिया कहते हैं। क्वेश्चन ट्वेल्व देखिए, यदि किसी गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ अवतल है तो इसे डैश दर्पण कहते हैं, तो अवतल दर्पण कहते हैं। क्वेश्चन देखिए थर्टीन, एकीकृत सर्किट किससे बना होता है? तो सिलिकॉन का बना होता है एकीकृत सर्किट। क्वेश्चन फोर्टीन देखिए, डैश एक चमकदार अधातु है। तो देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग आयोडीन जो है ये एक चमकदार अधातु है, अधातु पूछा गया है। फिफ्टीन देखिए, सोडा पानी का पीएच मान कितना होता है? सात से अधिक होता है। क्वेश्चन सिक्सटीन देखिए, जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? तो जैव निम्नीकरण करणीय कहलाते हैं। क्वेश्चन देखिए सेवनटीन, एक कोशि-, कोशिका के नाभिक की खोज, देखिए यहाँ पर पूछा गया है कोशिका के नाभिक का खोज किसने किया है? तो नाभिक हो जाएगा रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। क्वेश्चन एटीन देखिए, कौन सी कला में कलम से चित्रकारी की जाती है? तो कौन सी कला में? तो कलमकारी कला में कलम से चित्रकार चित्रकारी की जाती है। नाइनटीन देखिए, द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो चार्ल्स डार्विन है। क्वेश्चन ट्वेंटी देखिए, युद्ध अभ्यास एक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास भारतीय और डैश सेनाओं का है। तो ये भारतीय और यूएस सेनाओं के मध्य का ये सैन्य अभ्यास है, युद्ध अभ्यास, ये काफी बार पूछा जाता है। तो देखिए फ्रेंड, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे चार अक्टूबर 2017 के एग्जामिनेशन में पूछे गए थे उन सबको इंक्लूड किया हूँ। इसके बाद पाँच अक्टूबर 2017 के तीनों शिफ्ट के GK जीएस के क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। इसी तरह मैं इकतीस अक्टूबर 2017 तक सभी क्वेश्चंस करा दूंगा और इसका पीडीएफ आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल से जुड़ के वीडियो सेशंस एंड होने के बाद। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के एनालिसिस में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।